हाय फ्रेंड्स, मैं vanisha. फ्रेंड्स, आज मैं आपको किचन से जुड़े kitchen tips देने वाली हूँ, जो दिखने में तो बहुत छोटे छोटे होते हैं, पर हमें इन परेशानियों से जूझना पड़ता है। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, इन टिप्स को देखने के बाद आप खुद कहेंगे कि ये हमें पहले से क्यों नहीं पता था, क्योंकि ये बहुत यूज़फुल है। जैसे फ्रेंड, हमारी किचन में गैस तो सभी के पास होता है, बिना गैस के तो हम खाना कुक ही नहीं कर सकते। और गैस ऐसी बात नहीं है फ्रेंड, साफ़ भी सभी कर लेते हैं, विम बार से कर लो, साबुन से कर लो, या बहुत ऐसी चीज़ें हैं जिससे हम अपना गैस चमका सकते हैं। पर फ्रेंड, आपको ये पता होगा कि हम गैस तो साफ़ कर लेते हैं, पर उसकी चमक धीरे धीरे खोने लगती है हमारे गैस चूल्हे की, गैस स्टोव की। तो उस चमक को वापस लाने के लिए हम ये कर सकते हैं, हमारे घर में केले के छिलके तो आए दिन होते ही होते हैं। केला यूज़ करने के बाद हम इन छिलकों को फेंक देते हैं, हम इन्हें ना फेंकें और इनको हम अपने गैस पर अच्छे से रब करें थोड़ी देर के लिए और फिर उसको किसी साबुन से या विम बार से अच्छे तरीके से साफ़ कर लें। हमारा गैस साफ़ भी होगा और जो उसकी खोई हुई चमक है फ्रेंड, वो बिल्कुल वापस आ जाएगी। कहने का मतलब ये है, गैस सभी साफ़ कर लेते हैं, बस हमें अगर अपने गैस पे चमक चाहिए तो हम छिलकों का यूज़ करें केले के। ये देखिए, इसकी चमक फ्रेंड वापस आ गई है। मेरा ये बहुत पुराना गैस है। अब चलते हैं हम अपने सेकंड टिप की ओर। सेकंड टिप भी फ्रेंड हमारा बहुत ज़रूरी है। हमारे घर में दूध आता ही आता है और उस दूध से फ्रेंड हम मलाई इकट्ठी करके घी बनाते ही बनाते हैं, क्योंकि बाहर का घी इतना शुद्ध नहीं होता। हर कोई घर का घी बनाना पसंद करता है, जैसे कि आज मैंने बनाया है। मैं ये करने वाली थी तो मैंने सोचा ये टिप मैं आपके साथ भी शेयर करूँ, तो इसीलिए फ्रेंड साथ के साथ मैं आपको ये करके दिखा रही हूँ। मैंने अभी ताज़ा ताज़ा घी बनाया है। उसके बाद फ्रेंड आप देख लीजिए कढ़ाई का क्या हाल है। हम कितना भी ध्यान से बनाए, कितना भी इसको घुमाते फिराते बनाए, नीचे ये हमारा लग ही जाता है। घी को बनाने से पहले हमें ये सहम चढ़ जाता है कि अब हमें कढ़ाई साफ़ करनी पड़ेगी। इस परेशानी से अधिकतर सभी लेडीज जूझती है, तो ये मैं आज आपकी परेशानी बिल्कुल ख़त्म कर रही हूँ। इन्हीं केले के छिलकों का हम यहाँ भी यूज करेंगे। एक कढ़ाई में मैंने पानी लिया है और पानी में डाले हैं मैंने कुछ केले के छिलके और थोड़ा सा सर्फ, नॉर्मल सर्फ है फ्रेंड, जो भी आप यूज करते हो, इसको आप उबाला लगा दीजिए। ये देखिए इसके अंदर नीचे जितना भी गंद बैठा था आप खुद पानी में देख पा रहे होंगे, वो सारा उबल उबल के ऊपर आ गया है। इस पानी के साथ सारा आ गया है। ये चमचा भी देखिए फ्रेंड गंदा था, कितने इजीली ये सारा अब ये उतर जाएगा। हमें बिल्कुल भी इसकी रगड़ाई, घिसाई या बहुत देर तक इसके उबाले कुछ नहीं करना पड़ेगा। सीधा केले के छिलकों को डालो, थोड़ा सा इसमें कोई भी सर्फ डालो और ये जितनी भी इस पर पपड़ी या जितना भी इस पर हमारा नीचे जमा पड़ा है ये सब हमारा इजीली निकल जाएगा। ये हमने उबाला लगाने के बाद एक साइड में रख लिया था। अब इस गंदे पानी को हम एक भिगोने में रिता देंगे।
ये देखिए, पहले हमने चमचे से इसका सारा नीचे का निकाल लिया है, जितना भी इस पर जमा हुआ था। ये देखिए, अधिकतर हमारा सारा क्लीन हो चुका है और ये देखिए अभी भी ये बहुत ईजिली आराम से निकल जाएगा। बस फ्रेंड, आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ ये पानी पकाओ, केले के छिलके डाल के और थोड़ा सा सर्फ डाल दो और बाद में अपनी कढ़ाई को इस तरीके से पूरा क्लीन कर लो चमचे से और फिर इसको साबुन से मांज के या फिर विम बार से मांज के आप चमका लो। और फ्रेंड, मैं यहीं आपको एक सेकंड टिप और देना चाहूँगी कि जब हमारी कढ़ाई हम साफ़ कर लेते हैं, उसके बाद भी साइड में थोड़े से हमने देखा है कि कालसपन आ जाती है, वो कालसपन फ्रेंड मैजिक की तरह उतर जाएगी। मैजिक की जिनकी भी कढ़ाइयाँ काली हैं, आप इस तरीके से आप करिएगा। एक नींबू लीजिए आधा कटा हुआ, ताज़ा या पुराना जैसा भी हो, छिलका भी हो तो वो भी चलेगा। ये मेरा बहुत सूखा हुआ नींबू है जो मैंने फ्रिज में से ऐसे ही निकाला है और उसको खूब अच्छे तरीके से मैंने रगड़ा है और देखिए मेरी कढ़ाई कितनी चमाचम चमक गई है। मैंने आपको लाइव करके दिखाया है इसकी क्या हालत थी। अब चलते हैं हम अपने तीसरे टिप की तरफ। तीसरा टिप तो फ्रेंड आप पूछो ही मत, कोई सोच भी नहीं सकता कि हम इसका ये यूज़ भी कर सकते हैं। फ्रेंड, कभी-कभी हालात ऐसे होते हैं कि हमारे घर में खाना बना हुआ होता है, रोटी चपाती बनी होती है, सब्जी बनी होती है, हमारा गैस ख़त्म हो जाए और हमारे पास इंडक्शन भी ना हो, तो फ्रेंड हम ये यूज़ कर सकते हैं। हम अपनी प्रेस को पहले नीचे से अच्छे से साफ़ करेंगे, डस्ट फ्री करेंगे, उसके बाद हम अपनी बनी हुई चपाती या रोटी को चकले पे या किसी चीज़ पर रख के, प्लेटफॉर्म पे रख के अच्छे से प्रेस कर लेंगे और हमारी रोटी ताज़ी की ताज़ी और गर्म की गर्म हो जाएगी। अब हम इन्हें खा सकते हैं। कुछ लोग गर्म रोटियां खाना पसंद करते हैं और कुछ ही क्यों, सभी चाहते हैं हम गर्म रोटी खाएं। तो इस तरीके से हम इंडक्शन और गैस के अभाव में प्रेस से भी रोटी अपनी गर्म कर सकते हैं। एक बात और ज़रूर कहूँगी फ्रेंड, आप प्रेस से रोटियां जला मत देना, बस थोड़ा ही हल्का इसको दबा के दो या तीन सेकंड में एक रोटी हमारी अच्छे से गर्म हो जाती है। ये देखिए कितनी अकड़ रही थी ये, और अब ये कितनी नरम हो गई है गर्म होने के बाद। इसी तरीके से हम अपने सारे फुलके गरम कर सकते हैं, गैस ना हो तो हमारे पास। और फ्रेंड, आपको मेरी टिप पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।